दोस्तों, उत्तर प्रदेश के समीक्षा अधिकारी की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। पूरा पूरा वीडियो बड़े ध्यान से देखना, आपको ये खुशखबरी मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, अभी supreme court ने यूपी सरकार को एक आदेश दिया है। क्या आदेश दिया है? हो क्या रहा था कि समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी पोस्ट भरने के लिए एक सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है क्वालिफिकेशन में, जिसका नाम है o level सर्टिफिकेट। ठीक है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ में क्या हो रहा था कि उनकी तैयारी तो बहुत ही शानदार लेवल की थी, लेकिन उनके पास में जिस जो एग्ज़ाम में अप्लाई करने की लास्ट डेट होती है उस तक उनके पास में o level का सर्टिफिकेट नहीं होता था। तो उस केस में अभी तक ऐसे स्टूडेंट्स इस एग्ज़ाम में अप्लाई करने से वंचित रह जा रहे थे, जबकि उनकी तैयारी बहुत शानदार थी। ठीक है, क्योंकि o level सर्टिफिकेट सभी के पास में नहीं होता है। अभी देखो साफ साफ इसमें लिखा है कि supreme court ने उत्तर प्रदेश सरकार को एक आदेश जारी किया है और उसमें कहा है कि कट ऑफ डेट के बाद भी o level कंप्यूटर प्राप्त करने वाले उम्मीदवार भी इस परीक्षा में बैठने और चयन प्रक्रिया में भाग लेने की अनुमति उनको प्रदान करी जाती है। इसका मतलब है कि अगर आपने किसी भी एग्ज़ाम को अप्लाई करने की लास्ट डेट तक आपके पास में o level का सर्टिफिकेट नहीं है तो भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। किसी इस एग्ज़ाम को अप्लाई करने की लास्ट डेट के बाद भी अगर आप o level का कोर्स कर लेते हैं या फिर आपके पास में o level का सर्टिफिकेट आ जाता है इस बीच में, तो भी आप इस एग्ज़ाम में बैठने के हकदार हैं। इस चयन प्रक्रिया का प्रोसेस आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जबकि हाईकोर्ट ने क्या कहा था, अभी ये जो आदेश आया ये supreme court का है, जबकि हाईकोर्ट ने पहले ये कह दिया था कि जैसे मान लो इस एग्ज़ाम को अप्लाई करने की लास्ट डेट थी 8 अप्रैल 2021, तो 8 अप्रैल 2021 तक जो आपके पास में o level की क्वालिफिकेशन होगी सिर्फ वही लोग अप्लाई कर पाएंगे। अभी तक सिर्फ ये था, लेकिन अभी जो आदेश आया है इस नए नो, नोटिस के अनुसार ये जिस जिन्होंने अप्लाई करने की लास्ट डेट के बाद में भी जिसको o level मिला है, देखो साफ साफ इसमें लिखा है, उन्होंने कहा है कि आयोग ऐसे लोगों को परीक्षा में बैठने की अनुमति दे रहा है जिन्होंने मई महीने में, मतलब अप्रैल 8 को इसकी लास्ट डेट थी फॉर्म भरने की, लेकिन जिन्होंने मई महीने में o level का सर्टिफिकेट प्राप्त किया है और बाकी सब तरीके से योग्य हैं, तो ऐसे लोग भी इस परीक्षा में बैठ सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है सभी बच्चों के लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के जो o level सर्टिफिकेट है वो एग्ज़ाम अप्लाई करने के थोड़े महीने बाद में आ पाता है, तो उस केस में भी आप अब एलिजिबल होंगे। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करें और पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।